हेलो गाइस, मेरा नाम है naman और आप देख रहे हैं androwide. और आज के अपने इस वीडियो हम करने वाले हैं एक फुल कंपैरिजन जो कि होगा Moto G 5G smartphone versus Samsung Galaxy M51 smartphone के बीच में। और यहाँ पे मैं आपको गोल गोल घुमाने की कोशिश नहीं करूँगा, क्लियरली आपको बताऊंगा कि हाँ भाई कौन सा वाला स्मार्टफोन आपके लिए अच्छा हो सकता है। काफ़ी सारी टेस्टिंग करी है मैंने इन दोनों स्मार्टफोन्स के ऊपर, तो इस वीडियो में आपको बहुत सारी टेस्टिंग के स्टैट्स भी देखने को मिल जाएंगे और उन्हें आप देख सकते हैं ध्यान से और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा वाला स्मार्टफोन आपके लिए बेटर रहेगा। बाकी दोस्तों वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है, तो मुझे आपकी तरफ से अगर एक लाइक मिलता है तो मुझे आप तगड़ी वाली मोटिवेशन दे रहे हैं, तो लाइक ज़रूर करिए वीडियो को। और अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशनल फुल टेस्टिंग वाली वीडियोस हमेशा मिलती रहेंगी। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे प्राइसिंग की, तो M51 smartphone price किया गया था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड, लेकिन आज के टाइम पे ये आपको तेईस हज़ार रुपये या फिर डिस्काउंट में और कम में मिल सकता है। और वहीं पे Moto G five G smartphone price किया गया है इक्कीस हज़ार रुपये का, लेकिन डिस्काउंट में ये भी आपको बीस हज़ार रुपये या इससे कम में देखने को मिल सकता है। सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर लेते हैं, तो इस मामले में ज़्यादातर लोगों की पसंद होगा M51, क्योंकि यहाँ पे आपको सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, तो काफ़ी पंची कलर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। 6.7 इंचेस की डिस्प्ले आपको मिल जाती है दोनों ही स्मार्टफोन्स में, लेकिन moto g 5G में आपको I P S L C D panel मिलता है। मतलब कलर्स इसमें भी अच्छे हैं, ये एल सी डी भी काफ़ी कमाल की है, इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी मेरे को अच्छी लगी। लेकिन फिर भी जहाँ पे I P S versus AMOLED होता है तो ज़्यादातर लोगों को एमोलेड ही पसंद आता है। और इस बात से मैं बिल्कुल डिसएग्री नहीं करूँगा कि भाई M51 smartphone की डिस्प्ले काफ़ी कमाल की है, कई रीज़न है उसके, लेकिन काफ़ी कमाल की है। वो सारे रीज़न आपको पता चल जाएंगे वीडियो में। तो डिस्प्ले को मैंने कई एस्पेक्ट से कंपेयर किया था, तो उस मामले में मैंने भी पाया कि M51 की डिस्प्ले बेटर है, क्योंकि यहाँ पे आपको बेजल्स भी थोड़ा सा कम देखने को मिल जाते हैं M51 में, बेजल्स भी कम है और चिन भी आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल जाती है। बाकी पंच होल कटआउट का साइज तो ऑलमोस्ट सिमिलर है दोनों स्मार्टफोन्स में। और दोनों स्मार्टफोन्स में आपको ब्राइटनेस रिलेटेड कोई भी इशू फेस नहीं होगा, इंडोर्स में आउटडोर्स में दोनों जगहों पे आप आराम से इसे यूज़ कर सकते हैं। डायरेक्ट सनलाइट में भी आपको इशू नहीं आएगा क्योंकि डिस्प्ले दोनों की ही काफ़ी ब्राइट है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन की बात कर लेते हैं तो moto g 5G की डिस्प्ले प्रोटेक्शन मतलब क्या है ये डिस्क्लोज नहीं किया गया है, बताया नहीं गया है। लेकिन यहाँ पे M51 में आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री प्लस की प्रोटेक्शन मिल जाती है, तो ठीक है। पर मैं रेकमेंड करूँगा कि आप दोनों में ही टेम्पर्ड ग्लास यूज़ करें या फिर कोई स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज़ करें, क्योंकि देखो स्क्रैचेस प्रॉपर आते हैं। बाकी ओ टी टी सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन्स में आप फुल एच डी कॉन्टेंट स्ट्रीम कर सकते हैं, नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम दोनों जगहों पे, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे आपको मोटो स्मार्टफोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G चिपसेट दिया गया है, जो कि एक 5G चिपसेट है, एक्स फिफ्टी टू मॉडम है इसके अंदर।
यानी कि 5G सपोर्ट करता है। अगले साल तक अगर 5G आता है तो हाँ, ये वाला स्मार्टफोन थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ रहेगा। और वहीं पे M51 smartphone में आपको Qualcomm Snapdragon 730G chipset दिया गया है, जो कि अगेन अच्छा चिपसेट है, मिड रेंज के हिसाब से काफ़ी पावरफुल है और ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रहती है। बाकी यहाँ पे मैं आपको कुछ स्टैट्स दिखाना चाहूँगा। एन टू टू बेंचमार्क स्कोर मैंने रन किया था दोनों स्मार्टफोन्स में और यहाँ पे आप स्टैट्स देख सकते हैं। इस मामले में moto g 5G थोड़ा बेटर परफॉर्म कर रहा है और सेम यही जाता है गीकबेंच स्कोर्स के साथ भी, यहाँ पे भी moto g 5G थोड़ा बेटर परफॉर्म करता है। और साथ ही रीड एंड राइट स्पीड की बात करते हैं, अगर स्टोरेज की रीड एंड राइट स्पीड की बात करते हैं तो उस कंडीशन में भी Moto G 5G smartphone better perform करता है। अब ये भी डिस्क्लोज अभी तक नहीं हुआ है कि भाई moto g 5G smartphone में कौन सी स्टोरेज टाइप यूज़ की जा रही है, UFS 2.1 या फिर UFS 2.2, क्योंकि 2.1 के साथ मैंने कंपेयर कर लिया है और सभी से काफ़ी ज़्यादा fast read and write speed मुझे मिल रही है मोटो वाले स्मार्टफोन में। और ऐसा नहीं कि टूल्स ऐसा दिखा रहे हैं, मैंने प्रैक्टिकली भी कॉपी पेस्ट टेस्ट किया था, मल्टीपल टाइम्स किया था और उस कंडीशन में मोटो बेटर परफॉर्म कर रहा है। बाकी video render test भी मैंने किया था दोनों स्मार्टफोन्स का और यहाँ पे आप स्टैट्स देख सकते हैं। इस मामले में भी मोटो स्मार्टफोन बेटर परफॉर्म कर रहा है। तो ओवरऑल सीपीयू परफॉर्मेंस यहाँ पे बूस्ट की गई है 750G में, अगर हम इसे कंपेयर करते हैं 730G से तो। और अब बात करते हैं गेमिंग की।
ये वाली वीडियो शूट हो रही है इन्हीं स्मार्टफोन्स के फ्रंट कैमरा से इंडोर्स में। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन्स में गेमिंग काफ़ी कमाल तरीके से हो जाती है। pubg गेम प्ले मैंने करके देखा था कोरियन वर्जन, और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा ओवरऑल। यहाँ पे M51 में जो एक्सपीरियंस ख़राब होता है, अगर हम लाउड स्पीकर पे गेम खेलते हैं ईयरफोन ना लगा के, तो वहाँ पे M51 में आपको काफ़ी स्लो साउंड सुनाई देगा और मतलब आप सुन भी नहीं पाएंगे, कोई आपको मार के चला भी जाएगा। तो यहाँ पे साउंड परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा सा एक्सपीरियंस ख़राब होता है, लेकिन अगर आप ईयरफोन लगा करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। और साथ ही मोटो में मैंने नोटिस किया कि ये वाला स्मार्टफोन हीट ज़्यादा करता है, मतलब थोड़ा सा एक्स्ट्रा हीट होता है अगर इसे हम कंपेयर करते हैं M51 से तो। लेकिन गेमिंग परफॉर्मेंस दोनों स्मार्टफोन में काफ़ी अच्छी मिल जाती है। स्मूथ और अल्ट्रा फ्रेम रेट पे आप गेम प्ले कर सकते हैं मैक्सिमम दोनों स्मार्टफोन्स में। बेसिकली सेटिंग्स सिमिलर ही हैं फिलहाल दोनों ही स्मार्टफोन्स में।
तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो 750G 730G के ऊपर एक मतलब अच्छा अपग्रेड है, क्योंकि इसमें साथ में 5G भी ऐड कर दिया गया है। अगर साउंड परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे मैं क्लियरली बोलना चाहूँगा कि मोटो बेटर परफॉर्म करता है। सिंगल स्पीकर्स आपको दोनों स्मार्टफोन्स में मिल जाते हैं, लेकिन मोटो की साउंड परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया लगी मुझे, काफ़ी बढ़िया लाउड एंड क्लियर साउंड आपको सुनने को मिल जाएगा, जबकि M51 में आपको उतना अच्छा साउंड एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। जो प्राइमरी स्पीकर्स हैं इसके उतने लाउड और उतने क्लियर या फिर उतने क्रिस्प नहीं लगे मुझे। नेटवर्क स्ट्रेंथ दोनों स्मार्टफोन्स में काफ़ी बढ़िया लगी। जियो और एयरटेल की सिम मैंने लगा के टेस्ट किया अपने एरिया में, इंडोर्स में, आउटडोर्स में, बाहर अंदर सब जगह, और यहाँ पे नेटवर्क से रिलेटेड कोई भी इशू फेस नहीं किया मैंने दोनों ही स्मार्टफोन्स में। काफ़ी स्टेबल रहता है दोनों स्मार्टफोन्स में नेटवर्क। बट यहाँ पे मोटो को एक एज मिलता है कि मोटो में हमें फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, तो इसमें मुझे डाउनलोडिंग स्पीड काफ़ी बढ़िया मिली है देखने को मेरे एरिया में, क्योंकि मेरे एरिया में जियो का जो नेटवर्क है वो फोर जी प्लस के सिग्नल्स देता है, फोर जी प्लस को सपोर्ट करता है। अब ये डिपेंड करता है कि आपके एरिया में कौन सा सर्विस प्रोवाइडर फोर जी प्लस की सर्विसेज दे रहा है या फिर नहीं दे रहा है, लेकिन मेरे एरिया में जियो देता है तो यहाँ पे मुझे बेटर डाउनलोड स्पीड देखने को मिल जाती है। बाकी अगर कॉल क्वालिटी की बात कर लेते हैं तो दोनों स्मार्टफोन में कोई भी इशू फेस नहीं किया मैंने। जो ईयर पीस है वो काफ़ी लाउड है, काफ़ी क्लियर है। बाकी इनबिल्ट कॉल रिकॉर्डिंग की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे मोटो इस मामले में आपको थोड़ा सा निराश कर सकता है, क्योंकि मोटो क्या करता है, साफ सीधी बात करता है। तो अगर आप कोई रिकॉर्डिंग करते हैं, लगाते हैं रिकॉर्डिंग कॉल को, तो क्या करता है, सामने वाले को बता देता है कि भाई देखो कॉल रिकॉर्ड हो रही है। जबकि ऐसा केस M51 में आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आप इनबिल्ट कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं चुपके से, गुप्त तरीके से। बाकी फिंगरप्रिंट सेंसर की बात कर लेते हैं तो M51 में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है और मोटो में आपको पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। अगर यहाँ पे स्पीड की बात कर लेते हैं तो M51 का फिंगरप्रिंट सेंसर ज्यादा फास्ट है। अब बात करते हैं कैमरा की, तो M51 smartphone में आपको क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, चारों ही कैमरे काफी यूजफुल हैं। और मोटो में आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है पीछे की तरफ और कुछ कैमरे इसमें यूजलेस टाइप के भी हैं। अगर हम डे लाइटिंग शॉट्स की बात करें तो यहाँ पे इस कंडीशन में बेटर डिटेल्स आपको थोड़ा सा देखने को मिल जाएंगी M51 की इमेजेस में। लेकिन M51 के कैमरा में मैंने नोटिस करा कई बार ये इमेजेस को थोड़ा सा ब्राइट कर देता है या फिर कलर्स को थोड़ा सा फेड कर देता है, मतलब थोड़ा सा फीके कलर्स शो करता है रेयर कैमरा से, प्राइमरी कैमरा से। जैसे कि ये वाली इमेज में आप देखेंगे तो ये कलर्स को थोड़ा सा फेड कर रहा है, जो एक्चुअल कलर है वो नहीं शो कर रहा है। मोटो ने कलर्स को स्लाइटली बूस्ट किया है, लेकिन क्लोज टू नेचुरल यहाँ पे मोटो है। लेकिन अगर डायनेमिक रेंज की बात कर ली जाए तो उस कंडीशन में M51 क्लियर विनर रहेगा। और जो पोर्ट्रेट मोड की इमेजेस हैं वो भी ओवरऑल मुझे M51 की ज़्यादा बेटर लगी। और यहाँ पे अल्ट्रा वाइड इमेज अगर आप देखते हैं तो इस कंडीशन में भी M51 की इमेजेस काफ़ी बेटर लगती हैं, ज़्यादा वाइड भी रहती हैं, ज़्यादा डिटेल्ड रहती हैं और कलर्स भी ज़्यादा अच्छे रहते हैं। और मैक्रो इमेज में भी आप यही नोटिस करेंगे, फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर आपको M51 में मिल जाता है, तो उसका एडवांटेज यहाँ पे मिल रहा है। मैक्रो शॉट्स आपको काफ़ी बेटर देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी शार्प, काफ़ी डिटेल देखने को मिल जाएंगे M51 के कैमरा से। और बाकी सेल्फीज के मामले में भी मुझे M51 बेटर लगा moto g 5G smartphone से। और अगर हम बात करते हैं लो लाइटिंग कंडीशंस की, तो इस कंडीशन में तो भाई क्लियरली यहाँ पे M51 ने एकदम से किल कर दिया moto g 5G को। लो लाइटिंग कंडीशन में आपको बेटर डिटेल्स, ज़्यादा शार्प और ज़्यादा ब्राइट इमेज देखने को मिल जाती है M51 के कैमरा से। तो ओवरऑल कैमरा के मामले में मुझे पर्सनली ज़्यादा पसंद आया यहाँ पे M51, Samsung Galaxy M51। बाकी अगर बात करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो इस कंडीशन में M51 थोड़ा सा पीछे रह जाता है, क्योंकि M51 में आपको कोई भी 60 FPS का ऑप्शन नहीं मिलता है, ना तो 4K ना तो फुल HD। हाँ, फ्रंट कैमरा से भी आप 4K वीडियो शूट कर सकते हैं, ये अच्छा एडवांटेज है। लेकिन यहाँ पे मोटो के अंदर क्या है कि रेयर कैमरा से आप 1080p 60 FPS में वीडियो शूट कर सकते हैं। हालांकि फ्रंट कैमरा से आप लिमिटेड रहेंगे फुल HD तक ही। और वीडियो की क्वालिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड बाय साइड।
अब अगर बात करते हैं बैटरी बैकअप की, तो इस मामले में भी कोई संदेह, कोई डाउट नहीं है कि M51 यहाँ पे विनर रहेगा, क्योंकि इसमें आपको 7000 mAh की बैटरी मिल जाती है, काफ़ी बड़ी सी, काफ़ी बीस्ट बैटरी मिल जाती है। तो ओवरऑल M51 में काफ़ी अच्छा कमाल का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाता है। दो दिन तक ये डिवाइस आराम से चल जाता है मेरे यूसेस में। अगर आप थोड़ा बहुत gaming भी करते हैं तो आप डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप निकाल सकते हैं इस वाले स्मार्टफोन से। और वहीं पर मोटो में भी आपको फाइव थाउजेंड एमएएच की बैटरी मिल जाती है, काफ़ी डिसेंट बैटरी है, मतलब बैटरी बैकअप अभी तक मुझे यूज करने के बाद काफी अच्छा लगा है, लेकिन फिर भी सैमसंग इससे आगे है। बाकी सैमसंग सपोर्ट करता है 25 वोट की चार्जिंग को। चार्जिंग स्टैट्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, और मोटो में आपको 20 वोट का चार्जर मिल जाता है और उसके स्टैट्स भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। बाकी अगर हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो दोनों स्मार्टफोन्स एंड्रॉइड 10 पे रन कर रहे हैं आज के टाइम पे। नवंबर का सिक्योरिटी पैच है दोनों स्मार्टफोन्स में, और M51 में आपको मिल जाता है वन you आई 2.5 कोर, और इसके अंदर काफी यूजफुल फीचर्स मिल जाते हैं आपको, जैसे कि इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाती है, सिक्योर फोल्डर मिल जाता है और कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाता है। बाकी मोटो चलता है स्टॉक एंड्रॉइड पे, तो यहाँ पे आपको स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस मिलेगा, लेकिन मोटो ने भी यूजफुल फीचर्स ऐड करके दिए हैं इसके अंदर। मतलब मोटो के काफ़ी स्पेसिफिक फीचर्स हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, कस्टमाइज भी कर सकते हैं, और कुछ जैसे फीचर्स भी दिए गए हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, और इनका अडॉप्टिव डिस्प्ले वाला जो फीचर है ये भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सही लगता है। अब डिजाइन एंड बिल्ड की बात कर लेते हैं तो दोनों स्मार्टफोन्स प्लास्टिक से बने हैं। पर्सनली मेरे को मोटो इस मामले में बेटर लगा, मतलब थोड़ा सा सॉलिड फील होता है ओवरऑल, और इसके बैक में थोड़ा सा टेक्सचर भी बना हुआ है। बेसिकली प्लास्टिक की क्वालिटी भी मुझे थोड़ा मोटो की बेटर लगी थी। बाकी बैटरी के मामले में इतना गैप है, लेकिन जब आप डिवाइसेस को साइड बाय साइड यूज़ करेंगे तो आपको M51 थोड़ा सा पतला फील होगा, थोड़ा स्लिम फील होगा। अब ये सैमसंग कैसे मैनेज करता है वो मुझे नहीं पता, मतलब वो वही जाने, बट ओवरऑल सही है, क्योंकि वेट दोनों स्मार्टफोन्स का ऑलमोस्ट सिमिलर है। एक में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, एक में सात हज़ार एम एच की बैटरी है। तो भाई साहब वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी तगड़ा करता है सैमसंग, इस बात में कोई संदेह नहीं है। अब बात करते हैं कि किसको कौन सा वाला स्मार्टफोन परचेस करना चाहिए। तो देखिए, हर यूज़र की नीड अलग होती है, हर यूज़र्स को अलग-अलग फीचर्स से मतलब होता है कई बार, तो इसीलिए हर टाइप के स्मार्टफोन्स बनते हैं, बिकते हैं, हर टाइप की चीज़ें बनती हैं, बिकती हैं। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि आप उस वाले स्मार्टफोन को चूज़ करिए जिसके कॉन्स के साथ, कमियों के साथ भी आपका काम चल जाए, आपको दिक्कत ना हो, कोई भी बाधा उत्पन्न ना हो आपके कामों में। तो अगर आपको एक 5G फ़ोन चाहिए जिसमें 4G प्लस का सपोर्ट हो, बेटर आपको स्पीकर क्वालिटी चाहिए और स्लाइटली आपको बेटर परफॉर्मेंस चाहिए और स्टॉक एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस चाहिए, तो मोटो आपके लिए बढ़िया ऑप्शन है इक्कीस हज़ार रुपये में। लेकिन अगर आपको सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले चाहिए, ज़्यादा बड़ी बैटरी चाहिए और काफ़ी कमाल के कैमरा चाहिए,
तो इस कंडीशन में M51 आपके लिए एक किलर फ़ोन रहेगा आज के टाइम पे भी। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि भाई मोटो ने गलती क्या करी है, इक्कीस हज़ार रुपये में मतलब फ़ोन लॉन्च किया ओवरऑल 5G के साथ, लेकिन यहाँ पे ये एक और यूएसपी डाल सकते थे। अगर ये इसमें एमोलेड डिस्प्ले या फिर हाई रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले डाल देते तो इसकी एक और यूएसपी हो जाती, उस कंडीशन में काफ़ी अच्छे तरीके से कॉम्पीट कर सकता था। नहीं तो आज के टाइम पे ये बस एक ऑप्शन बन के रह गया है बीस इक्कीस हज़ार रुपये के बजट में, क्योंकि बीस इक्कीस हज़ार रुपये के बजट में आपके पास और भी बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन हैं। रियलमी सेवन प्रो है, उससे कम बजट में आपके पास पोको एक्स थ्री का ऑप्शन है। बाकी पोको एक्स थ्री के साथ अगर आपको इसका कंपैरिजन देखना है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि मोटो ने थोड़ा सा डिसीजन यहाँ पे गलत लिया है। सिर्फ फाइव जी के दम पे वाला स्मार्टफोन मुझे नहीं लगता कि उतना ज़्यादा बिक पाएगा। फोन अच्छा है, इक्कीस हज़ार रुपये के बजट में आपको काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें भी प्रोवाइड कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन जो कॉम्पिटिशन है वो भी काफ़ी तगड़ा है इसके लिए। बाकी मेरे ख्याल से मैंने क्लियर कर दिया है कि मेरी पिक कौन सी होगी। ऑल्दो मोटो में आपको फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, फाइव जी का सपोर्ट मिलता है, स्लाइटली बेटर परफॉर्मेंस मिल जाती है, लेकिन फिर भी मैं पिक करूंगा आज के टाइम पे Samsung Galaxy M51 smartphone. But इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि आपको भी वही चूज करना है, आप अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं। जो डिवाइस आपकी नीड पे फिट बैठ रहा हो आप उस वाले को चूज करिए, मैं हमेशा यही कहता हूँ। बाकी दोस्तों आज वीडियो फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल हो तो वो भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसी ही बढ़िया वाली अनबायस्ड वीडियोज़ मिलती रहेंगी चैनल पे। बाकी thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।